Hello students, welcome back to my channel. आज हम लोग आपकी Worksheet नंबर 34 करने वाले हैं, जो आपकी Class 8 Science की English Medium की Worksheet है। बच्चों आपकी ये 25 November की Worksheet है। Worksheet का नंबर है बच्चों 34। ठीक है, इसमें रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स के अंदर दिया गया है। बच्चों देखो, रिप्रोडक्शन हमने पहले भी पढ़ा था, प्लांट्स के अंदर कैसे होता है, ठीक है। अब हम एनिमल्स के अंदर पढ़ेंगे और ये क्यों जरूरी होता है इसमें ये भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। We know that different life process like digestion, circulation, excretion, respiration, ये क्या है बच्चों, बहुत ज़रूरी होती है कोई भी अगर लिविंग ऑर्गेनिज्म है तो, ठीक है। देखिए, essential for the survival of every individual, but reproduction is essential for continue of life on the earth. देखो, पीढ़ी से पीढ़ी बनाए रखने के लिए क्या होता है, रिप्रोडक्शन बहुत जरूरी होता है। रिप्रोडक्शन नहीं होगा तो सभी जीव जंतु क्या होंगे, विलुप्त हो जाएंगे, वो नहीं बचेंगे कोई भी एनिमल्स और इंसान, ठीक है। Living beings are not immortal, कोई अमर नहीं है, eventually they die. So what will make sure the organism will still exist in the nature. For existence of species there has to be some process. This process that help in the giving to the rise similar individual offspring from the existing one parent is called reproduction. देखिए, इसमें सिंपल से यही बताया गया कि कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो एक तो इमॉर्टल नहीं है, वो क्या है, वो स्टिल एग्जिट करते हैं नेचर के अंदर। अगर आपको उस चीज़ को बनाए रखना है तो आपको एक नया ऑर्गेनिज्म बनाना जरूरी है। उसी चीज़ को हम क्या कहते हैं, जिसमें एक वन पेरेंट पेरेंटल भी
8400400400, ये नंबर सभी बच्चे याद कर लें। चाहे आपका मैथ का Doubt हो, फिजिक्स का Doubt हो, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, किसी भी सब्जेक्ट का Doubt हो, उसका क्वेश्चन जानने के लिए, तुरंत सॉल्यूशन पाने के लिए Whatsapp पे मैसेज करें 8400400400 पे, नंबर को ऐड करें और क्वेश्चन का photo खींचें, फिर उसे crop करें, crop करने के बाद इस नंबर पे send करें। तुरंत 6 second में आपको सॉल्यूशन मिलेगा। Class 6 से लेकर 12th, IIT, NEET, CBSE board and any other board के कोई भी Doubt जानने के लिए 8400400400 Doubtnut App को Download करें और तुरंत इसका सॉल्यूशन।
होता है, दो पेरेंटल वाले भी होते हैं, उसे आप क्या कहते हो, रिप्रोडक्शन कहते हो, अपनी ही स्पीसीज को आगे बढ़ाने के लिए। The process is not only important in human beings but also in the all animals, plants and lower unicellular organisms. The process देखो जरूरी नहीं है ह्यूमन बीइंग के अंदर इंपॉर्टेंट है, ये आपके एनिमल्स के अंदर भी होती है, प्लांट्स के अंदर भी होती है, लोअर यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में भी होती है, ठीक है। और इवन ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है आपका reproduction. It may sure the continuation of species of the organism without extinction. A mango tree give rise the mango tree.
ठीक है, जैसे मैंगो ट्री है वो हमेशा क्या देती है, एक मैंगो ट्री ही देता है। A cat gives birth to a kitten production the some species every time. Have you see young ones of different avenue? Try to recall the name of the young ones some by completing the table. ठीक है, आपको इस टेबल को कंप्लीट करते हुए आपको बताना है कि इनके जो बच्चे होते हैं आप उन्हें क्या बोलते हैं, ठीक है, उन्हें क्या कहा जाता है, आपको इसके थ्रू इसमें बताना है। ठीक है, चलिए हम इस टेबल को कंप्लीट करते हैं। ठीक है, फर्स्ट में देखो इसमें क्या पूछा गया आपसे। फर्स्ट में आपसे इसमें पूछा गया है कि जो आपके ह्यूमंस होते हैं उनके बच्चों को क्या बोला जाता है बच्चों, बेबी बोला जाता है। ठीक है, क्या बोला जाता है, बेबी बोला जाता है। लेकिन इसके नीचे अब आपका कैट दिया गया है। ठीक है, तो कैट में आपका क्या हो जाएगा, किट्टन। ठीक है, आपने देखा हो कैट के कभी कभी छोटे छोटे बच्चे होते हैं, हमने किट्टी किट्टी ऐसे करके बोलते हैं। ठीक है, डॉग के क्या बोलते हैं बच्चों, हम पप्पी बोलते हैं। ठीक है, पप्पी। बटरफ्लाई के छोटे से बच्चे को बच्चों क्या बोलते हैं, लार्वा बोलते हैं। ठीक है, लार्वा। अब हैन को बच्चों पता ही आपको चिक बोलते हैं। ठीक है, काऊ को, गाय के बच्चों को बच्चों क्या बोलते हैं, काल्फ। ठीक है, आपको फ्रॉग के बच्चों को क्या बोलते हैं, टैडपोल। ठीक है, टैडपोल। चलिए अब देखो हमें यहाँ पे देखना है मेन आपका क्या हो गया, type of reproduction. Just like in plant there are two modes by which animal reproduce. ठीक है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। बहुत ही सिंपल सा है, हमेशा याद रखना है सेक्सुअल में हमेशा दो पेरेंट बॉडी होगी, एक मेल एंड फीमेल। ठीक है, आप हमेशा मेल को ऐसे डोनेट करोगे, फीमेल को आपको करना होता है हमेशा मेल। देखो मेल का साइन ये होता है, फीमेल को भी आपको डोनेट करने के लिए साइन होते हैं। ठीक है, तो जैसे कि आपका असेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो तो इसमें ये कंपलसरी नहीं है कि आपका दो पेरेंटल हो, इसमें सिर्फ सिंगल ही। जैसे आपने अमीबा देखा होगा, ठीक है, अमीबा ने आप आपने क्या देखा है कि वो जो होता है वो खुद ही रिप्रोडक्शन कर लेता है। ठीक है, उसमें क्या है किसी दूसरे पेरेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, तो देखिए, तो आप लोग क्या करोगे, जैसे मेल हो गया ये साइन हो गया मेल का, आपका फीमेल का बच्चों ये साइन हो जाएगा। ठीक है, ये किसका साइन हो गया, फीमेल का हो गया। तो ये आपका मेल का हो गया, ये आपका फीमेल का हो गया। तो जिस पे भी मेल और फीमेल मिलकर रिप्रोडक्शन कर रहे हैं उसमें क्या होगा बच्चों, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और सेक्सुअल में क्या हो जाएगा आपका सिंगल, ठीक है, सिंगल पेरेंट होगा। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल सा है, ये आप याद रखोगे। ये रहा आपका टाइप दे दिया सेक्सुअल और असेक्सुअल। ठीक है, अब हम चलते हैं इसका क्वेश्चन आंसर पे। डिफाइन, आपको रिप्रोडक्शन डिफाइन करना है, आपको पूरा ही वर्कशीट के अंदर दिया गया है। देखिए ये रहा आपका रिप्रोडक्शन, तो आप यहाँ से पूरा आंसर लिखेंगे। ठीक है, जो नहीं दिया गया मैं आपको प्रॉपर तरीके से एकदम लिखवाऊंगा। ठीक है, इसमें देखिए क्या आप कहाँ लिखेंगे, This process that help in giving rise to a similar individual from existing one parents is called reproduction. ये आपका क्या हो गया आंसर 1। ठीक है, अब चलते हैं सेकंड पे। सेकंड आपने पूछा है explain the importance of reproduction in the living beings. ठीक है, आपको इंपॉर्टेंस बतानी है रिप्रोडक्शन की लिविंग बींग्स के अंदर। ठीक है, तो देखिए इसका क्वेश्चन भी हमने Worksheet में पढ़ा था, तो Worksheet से हम उसे भी कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको इसमें क्या बताना है, सिर्फ इंपॉर्टेंस बतानी है किसकी, रिप्रोडक्शन की लिविंग बींग्स के अंदर। ठीक है, जैसे हमारी लाइफ है उसके अंदर क्या एक इम्पोर्टेंस होती है रिप्रोडक्शन की, अगर हम वो नहीं करेंगे तो क्या होगा, जो स्पीसीज है वो आगे नहीं बढ़ेगी। ठीक है, चलिए इसमें आपका आंसर दिया गया था, ये अगर नहीं दिया गया तो मैं आपको ये लिखवा दूंगा। देखिए यहाँ से आप लिखेंगे it makes sure, it makes sure sure the continuation of species of the organism without extinction. ठीक है, ये आपका आंसर नंबर 2 हो गया। ठीक है बच्चों, अब चलते हैं आंसर नंबर 3 की तरफ। 3 में आपसे क्या पूछा है, what will happen if life living organism had not reproduce. ठीक है, ठीक है, आपको थर्ड का आंसर बताना है। तो थर्ड का देखिए आप क्या कर सकते हो, यहाँ से मैं आपको थर्ड का बताता हूँ इसी के अंदर। थर्ड के अंदर आपको लिखना है आंसर नंबर 3। तो आप इसमें लिखोगे the species would exit from nature. ठीक है, इसमें देखो क्या, क्या पूछा जा रहा है आपसे, what will happen if the living organism had not reproduce. अगर रिप्रोड्यूस नहीं करेंगे लेकिन तो क्या होगा, the species would be exit from nature and if we not reproduce all species all living organism.
All living organism will die, ठीक है, सब क्या है, मर जाएंगे। अब देखो आंसर नंबर 4 देखते हैं क्या पूछा गया है। इसमें दिया गया है what are the different mode of reproduction in living beings. बच्चों बहुत आसान है, इसका आंसर आपका यहीं पे दिया गया है, ठीक है। तो मैं आपको ये रफ कर देता हूँ जिससे कि आप लोग अच्छे से इसको कम्प्लीटली अच्छे से लिख सकें, ठीक है। देखिए इसमें आपका दिया गया sexual reproduction, asexual reproduction. It is a process when two parental body male and female, ठीक है। तो आप इसको पूरा यहाँ से लेकर पूरा जहाँ मैं बॉक्स बना रहा हूँ आपको ये पूरा यहाँ से इतना लिख लेना है, ठीक है। ये आपका आंसर नंबर क्या हो गया बच्चों, 4 हो गया। तो आपकी फाइनली वर्कशीट कंप्लीट होती है। तो सभी बच्चे वर्कशीट कंप्लीट करेंगे और व्लॉग चैनल पे जरूर पार्टिसिपेट करेंगे जिसका नाम है सुजीत सिंह। लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है बच्चों। तो सभी बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे। अगर आप लोग गिफ्ट जीतना चाहते हो तो गिफ्ट वही बच्चा जीतता है जो 10 फ्रेंड के साथ मेरी वीडियो को शेयर करता है, वीडियो को कंप्लीट देखता है पूरी और डेली मेरे चैनल से वर्कशीट करता है, ठीक है बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, be safe, stay healthy, जय हिंद।